आपका स्वागत है मैं हूँ प्रतिबिम शर्मा आवाज देश्की में आज हम विशलेशन करेंगे शिक्षा मंतरी के उस बयान का जिसमें उन्होंने इतिहास की गलतियों को ठीक करने की बात कही है लेकिन क्या आप जानते हैं राकीगड़ी भारती महादवीब का सबसे बड़ा हडपा स्थल है और ASI द्वारा राकीगड़ी में किया गया उत्खनन यानि की खुदाई की गई और खुदाई में 5000 वर्ष पुराने दो मानव कंकाल मिले कंकाल के DNA नमोनों की जाच की गई कंकालों के DNA टेस्स ने आरियों के बाहर से आने की थियोरी को जुटला दिया बहुत सी थियोरी और दी गई उसकी सच्चाई जाने की आवश्चता है जैसे वासकोटी गामा ने भारत की खोज की सिकंदर ने पूरस को हराया और अकबर महान था सरस्वती नदी का कोई अस्दित्व ही नहीं था जैहां इन पुरे बिंदों को जानने समझने की कोशिश करेंगे और ये भी जानने समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार शिक्षा मंत्री को ये कहने की आवश्चता क्यूं हो पड़ी तीर विशेशक्य मेमान हमारे साथ जुड़े हुएं प्रॉफेसर उमेश आशूक कदम हैं सदस्य सची भारती एतियासिक अनुसंधन परिश्यत के आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे साथ डॉक्टर मकंलाल हैं प्रॉफेसर और संस्थापक हैं निदेशक दिल्ली इंस्ट्यूट आफ हेरिटेज रिसर्च और मेरिज्मेंट के डॉक्टर जेपी दलाल हैं इतिहास कार हैं और मेरे साथ मौझूद हैं जिनके मैं मध्य में बैठा हुआ हूँ जनता जनारदन आपका भी बहुत-बहुत स्वागत है आम तोर पर हम ये करते हैं कि हम विशेशग्यों से शुरुआत करते हैं चूंकि यहां पर बहुत सारे चात्रे हैं और इन चात्रों में या तो इतिहास पढ़ चुके हैं बारवी तक या अभी भी इतिहास के चात्र हैं मैं चाता हूं कि कारकरम के शुरुआत इन चात्रों के सवालों से या प्रश्णों से की जाएं मेरा आपसे प्रश्ण है कि क्यूंकि मैं इतिहास की चात्र हूं तो मैं इसलिए आपसे जानना चाहती हूं कि देश में हम देखत है कि अगर हमें इस सुधार इसमें हमें सुधार लाने की जरुवत है तो इसके लिए क्या केवल पुस्तकों को थोड़ा सा बदल देना इसके लिए काफी होगा या इसके लिए हमें कुछ और सतत प्रयास करने होगा देखे आपने बहुत अच्छा परसंद रिखा है कि इतिह इतिहास का स्टूडेंट होने के नाते आपको यह अधिकार भी है कि आप जाने की वास्त्युक्ता क्या थी व्यज्ञानिक अध्यन अतीत का इतिहास है लेकिन इतिहास कोई स्टेगनेशन नहीं है कि एक बार जो लाइन खीशती वही रहेगा विद पैसे ऑफ टाइम एवि इंडियन इतिहास की वह डेड़ से दो हजार साल पीछे चल रही है मतलब और पीछे हमारा इतिहास जा रहा है तो आई सीए चार इसमें बहुत अच्छा काम कर रहा है हमारे मेंबर सेक्रेटरी हमारे साथ हो ओभी इस पर फोकस करेंगे लेकिन आपको मैं एक बात पता दू कि अगर पास्ट में गलतिया हुई हैं तो इसके रीजन्स है जब भी कोई सोर्स है पानी पीछे सारहा है पहाड से आ रहाए जो पानी का सोर्स है अगर नदी का सोर्स है उसमें अगर आप मिलावट कर देंगे तो ओरेबियन सी तक नीचे तक जाएगा मेरा कहने का मतलब है कि Marxist School of Historiography और Englishist School of Historiography ने knowingly हमारी culture के साथ, हमारा जो देश है, it is not, you know, the country didn't come as a political war, हमारा देश दुनिया में अदभुत देश है, जो कि cultural aspect से एक output हुआ है, एक देश का निर्मान हुआ है, और वो सद्धियों से है, ये इतिहास knowingly गलत क्यों पढ़ाया गया, when the British, they were ruling over India, at this time, it was done knowingly by the Englishist School of Historiography, जान पूछ कर culturally हमें backwards सपेरों का देश देकलेर किया गया, और आज भी दुक्की बात ये है, कि आज भी जब ये प्रू हो चुका है, हर हाल में चाहिए को कनिंगम का भरतन था हडपा के समय, या उससे पहले जितने भी फिलोसपर्स थे या हिस्टोरियन्स थे, जिन्होंने अपने देशों के एसी चेंबर्स में बैठके डिकलेर कर दिया, कि आरियन भार से गए, इंडिया का कोई इतिहास नहीं, ये सारी के सारे भरम तोड़ने की जरूरत है, वर्तमान में सबसे ज़्यादा जरूरत है, और इस तरह के कार्यकरमों से इस तरह के भरम तोड़ने अतिया वश्यक्त, जी लेकिन ये काम प्रफेसर मकान लाला आपको नहीं लगता कि जैसे ही 1947 में हम लोगों ने आजादी हासिल की थी, उसके बाद की सरकारों के द्वारा कर दिया जाना जाहिए था, इतना वक्त क्यों लगा? हमको थोड़ा सा इतिहास के इतिहास में जाना पुड़ेगा, देखे हम अगर ये सोचें, 1947 में सिर्फ बुटिश स्टियोग्रेफिट थी, जो तो ये भी जरा उन लोगों के प्रत्याति होगी, जिन्होंने भारती दिस से इतिहास लिखा था, वो चाहे आर्शी वजुमदार जी रहे हो, चाहे टीवी महालिंगम रहे हो, चाहे के अन्सास्त्री रहे हो, चाहे टीशी सरकार रहे हो, वो एक बड़ी परंपरा थी, आरके मुखरजी रहे हो, इन लोगों ने ब्रिटिश इतिहास कारों के सारे माननताओं को, सिस्टेमेटिकली बहुत बड़ी स्कॉलर्शिप के साथ, कैंसिल किया था, खंडित किया था, 1947 के बाद जो परिस्टिती बनती है, वो एक बहुत महतुपूर्ण परिस्टिती बनती है, अंग्रेजियों के काल में, जैसा कि अंग्रेजियों की सभ्यता का एक हिस्सा है, कि दूसरे की बात को वो बदलने की कोशिश करेंगे, दिमाग को बदलने कोशिस करेंगे लेकिन उसको खत्म करने की कोशिस नहीं करते जो मार्शिस्ट हिस्ट्रियोग्राफी का मेझ नेम होता है मार्शिजम का में नेम होता है If you can not be changed you should be finished लिहाज़ 1947 के बाद जब मार्शिस्ट हिस्ट्रियोग्राफी आई है तो जो परंपरा आगे बढ़ना चाहिए था आर्शी में जुमदार की टीवी महालिंगम की के अन्सास्त्री की बहुत बड़े बड़े लोग थे उस परंपरा को खर्म कर दिया गया खर्म करने का एक ही तरीका था कि ऐसी सभी आवाज को दबा दिया जाए उनको किसी भी एके अन्हीं अंग्रेजों के जमाने में जिनके खिलाफ वो पूरी जिंदगी लिखते रहे ये एक परंपरा थी उसके बाद ऐसा नहीं है पराबर ये लिखते रहे मार्शी स्ट्रियोग्रेफी का एक ही एम होता है बाकाइदा डिकलेर्ड है थू हिस्ट्री चेंज दे सोसाइ कर पा रहे थे तो एक चीज हुआ कि पोरा इतिहास ही खतम कर दो इस तरह से कि समाज को अपने इतिहास पे शर्म लगे और घ्रणा करें उसी तरह से किया गया था हमें नहीं भोलना चाहिए 1977 में जब जनता पार्टी शरकार आई थी तो आरे शर्मा की एंशेंट इंडिया सी एंसी आर्टी से चपी थी जो बैन कर दी गई थी एंसी आर्टी की किताबों के बदलने में मेरी बोरी भूमिका थी और एंशेंट इंडिया, मौडरन इंडिया, कंचाये यह सब मैंने कौरणियेट किया था कच्छा-च्छा की कच्छाई-गारा की किताबे एक रो मिला पर दूसरी आरे शर्मादौरा लिखी गई, मैंने रिप्लेस की और पूरे इत्यास का कॉडिनेशन हुआ, लेकिन वो पहला बड़ा प्रयास हुआ था, जब किताबों को बदलने कोशिश की गई, अशिच्छा मंत्री ने तर गेती कहा है, दुर्भाग ये हुआ, कि 2004 के मई म जैसे ही सरकार आई है, मनमोहन सिंग जिर्षपत लिया, एक हपते के अंदर अर्जुन सिंग साब की तरफ से अर्डर हुआ कि NCRT की सारी नई किताबे पोस्क्राइब्ड, खतम की जाती हैं, लाखों किताबे जो छपी थी वो जला दी गई, और फिर से वही किताबे वापस ला गई, जो अब तक चल नहीं है, लहाजा यह सबका करतव्य है कि हमें इस तरफ मतलब सकारात्मक रुक लेना चाहिए, विद्यार्थियों से मेरा विशेश कर अनुरोध है कि आप सिर्फ NCRT किताबे न पढ़ें, सिर्फ आरेश शर्मा को न पढ़ें, डाक्टर एस्पी क्या लिख रहे हैं, उसे भी पढ़ें, उमेश कदम क्या लिख रहे हैं, उसे भी पढ़ें और बड़े बड़े इतिहाज कि एस लाल साव में तवी तै documentary है इसमें खासकर के जो मेटिवल इंडिया है उसमें सर्फ मुगल डैनेस्टी एंड ये दली सल्तनत सर्फ सर इन सब का वेटिज बहुत जादा होता है प्रफिसर मेश क्या इसी को बदलने का या इन ही चीजों को घलतियां कह रहे थे शिक्षा मंत्री और उन्होंने कहा था कि इसको बदलने की आवश्यक्ता है मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाहता हूँ कि पहली बार आपने आईसी एचार को इस महत्वपूर्ण प्लैटफॉम पे जगदी है आईसी एचार गए तीन महिनों के अंदर चार महिनों के अंदर बहुत सारे प्रोपोजल्स और प्रोजेक्ट्स लेक्या आया है बच्चों के सवालों में जो महत्वपूर्ण इच्छाएं हैं अपने देश के इतियास के बारे में जानने के लिए और बार बार हम जब प्रयोग करते हैं इतियास और अचानक इतियास से लेके हम हिस्ट्री कहना शुरू हो जाते हैं पहले तुम्हें यह कहना चाहूंगा कि आप यह समझ लीजिए कि इतियास एक अलग नौलेज सिस्टम है, हिस्ट्री एक अलग नौलेज सिस्टम है, इतियास और हिस्ट्री यह दोनों parallel words हो सकते हैं, same नहीं हो सकते हैं भारत में प्राचीन काल से एक indigenous ऐसी नौलेज सिस्टम है, जिसको हम इतियास कहते हैं, और यह सारी सिस्टम जो है, यह पूरी तरीके से oral system है, verbal oral system है और our knowledge has been passed to us in an oral format, memorization and keeping things in a right format, pronunciation, understanding things in a right format and pronouncing it in a right format हमारी जो इतियास की धारा है, उसमें पहले होता है दर्शन, दर्शन के बाद होता है ज्यान, और ज्यान के बाद होती है विध्या अब दर्शन क्या है, जैसे there is a point of view, आपने कुछ प्रश्ण पूछा है, there is a point of view point of view पे हम लोग क्या करते हैं, शास्त्रार्थ करते हैं शास्त्रार्थ करने के बाद उसका अंतरमुक भी करते हैं और बहिरमुक भी करते हैं और उसके बाद एक ध्यान का प्लाटफॉर्म तयार होता है, उस ध्यान के प्लाटफॉर्म को हम ठीक से समझ के उसको theorize करते हैं और theorize करने के बाद जो विद्या है उसको हम कहते हैं पेड़गोगी, कि उसको लोगों में हमें कैसे देना है, लोगों के सामने उससे कैसे प्रेशित करना है और उसको logically और rationally लोगों के साथ कैसे जोड़ना है इस इत्यास परमपरा को इस knowledge system को हमने पीचे कर दिया है और हम जुड़ गए है European style, Eurocentric style में history को देखने के लिए जो 19-20 सतावदी में develop हुआ उससे पहले वो लोग जूज रहे थे कि मैं कौन से discipline से देखू anthropology से देखू, political science से देखू, sociology से देखू, economic से देखू, किसको मैं हित्यास कहूँ इसके लिए उनका बहुत बड़ा debate शुरू था, positivist phase था, romantic phase था, enlightenment phase था, हम तो पहले से enlightened थे हमने कभी भी periodization में विश्वास नहीं रखा, इत्यास धारा जो है, भारती इत्यास धारा जो है, उसमें प्राचीन, मद्योगीन, अरवाचीन, ऐसी धारा ये नहीं होती है हम सब कुछ एक तरीके से chronological order में जानने की कोशिश करते हैं, और यही शिक्षा मंतरी कह रहे हैं कि हमें इसी ध्यान शाखा में जाना है, इसी knowledge system को हमें आगे लेके जाना है, जो हमारी नई राष्ट्रियर शिक्षा नीती है, उसमें भी Indian knowledge system के बारे में बात की है, और इसी को हमें आगे जाके सोचना है, यह हुई एक बात, दूसरी बात जैसे यहां पे एक स्नातक बेटी है, इसने अच्छा प्रश्न पूचा, कहती कि मुझे सारा कुछ अभी मध्ययुगीन के format में मुझे जो पढ़ाया जाता है, उसमें मुगल और सल्तनत पीरियर दिखाया दे जबकि आठवी शताब्दी से लेके चौदवी शताब्दी तक और चौदवी शताब्दी से लेके अट्रवी शताब्दी तक बहुत सारी डाइनेस्टीज हैं, इंडियन डाइनेस्टी, कदंब डाइनेस्टी, चोला, चेर, पांड, काक्तिय, यादव, सातवाहन, कुट काक्तिय पाल ये सारे डाइनेस्टी जो इतना सारा कॉंट्रिबूशन किया है मद्यूगिन काल में मद्यूगिन काल डार्क एज नहीं है यूरोप के इत्यास की तरह हमारा मद्यूगिन काल एक जाजवल लिपूर्न है हार्ड रॉक टेम्पल आर्किटेक्चर इसी मद्यूगिन काल में आपको दिखाई देता है सबसे बढ़िया और टेम्पल क्या है टेम्पल ये सिर्फ रिलिजिस एक्टिविटी करने की जगा नहीं है इसलिए इस साल का जो थीम है आईसी एचार के कैलेंडर का वो टेम्पल ह एक ऐसी सेक्रेट स्पेस है जहां पर डिस्कोर्स होते है जहां पर ज्यान आरजन होता है टेम्पल एक ऐसी स्पेस है जहां पर फैमाइन साती है तो उसमें रखा हुआ जो वो ग्रेनरी का भी काम करती है वो बैंक का भी काम करती है वो डिस्कोर्स का भी काम करती है वो स्प इस format के अंदर अगर हम पहले calendar के रूप में कुछ देना चाह रहे हैं, वो हम पूरे temple, temple से जुड़े हुए हमारे सारे spiritual formats और temple के साथ, हर एक deity के साथ एक पशू पक्षी जुड़ा हुआ है, एक natural herb जुड़ी हुई है, एक natural flower जुड़ा हुआ है, इसलिए मैं यह कहता हूँ कि भारतिय इत्यास परंपरा में, gender, environment, atmosphere यह सब अलग-अलग कुछ नहीं है, यह सब कुछ जुड़ा हुआ है, वो सिर्फ एक आपको वहाँ पे जाके प्रार्थना नहीं करनी है, it's not a spiritual activity, it is an enlightenment activity, it is an reformist activity, मद्ययुगीन काल में भक्ती मूव्मेंट्स है, भक्ती मूव्मेंट्स ने पूरा dynamism create किया है, जी कहीं ने कहीं यह पूरा जो है, हमारा इतिहास, हमावेशी इतिहास था, तो उसके साथ, क्या गलती से ऐसा हो गया, कि उसको सापित करने का प्रियास नहीं किया गया, या इ जवाब सम्मिलित है, फिर भी मैं उसको कर दो, आगे बढ़ा दे हैं, आपने का कि सभी इतिहास कार एगरी नहीं करते हैं, इतिहास में भी तीन इस्थितियां बनती हैं, एक होता है सर्वमान्या, भारती परंपरा में ही चलेगा वो, सर्वमान्या, जिसमें कोई डिस्प् नहीं होती, वो सर्वमान्या है, दूसरा इतिहास की विधा है बहुमान्या, किसी भी घटना को लेके, ज्यादा तर इतिहास कार मानेंगे कि अशोग बहुत बड़ा राजा था, सर्वमान्या है, बहुत कम लोग, इस पर अशोग को लेकि इस बात पर डिबेट हो सकती है, कि बुद्धम सरणम गच्छाम, सग्णम सरणम गच्छाम का क्या मतलब था, कि अशोग क्या वास्तों में बहुत बन गया था, इस पर बातचीत हो सकती है, तो ये तीन इसितियां हमेशा ध्यान रखिएगा, हिस्ट्री, बहुत सुंदर उमेश जी, इतिहास और हिस्ट्री को आपने अलग कर दिया, मेरे लिए बहुत आसान हो गया, इतिहास नहीं लिखा गया, इतिहास लिखा नहीं गया, हिस्ट्री लिखी गई, और हिस्ट्री में उन विधाओं का भारत के इतिहास को इंडियन हिस् में वो लिखा गया जो भारती इतिहास की परंपरा में नहीं था भारती इतिहास में दो चीजें बहुत निश्चित थी हैं भारत में इतिहास सिर्फ राजाओं का इतिहास नहीं था युद्धों का इतिहास नहीं था Foundations of Indian Culture जरब पढ़िए पांच शेप्टर हैं तीन सो पेज़ की किताब में आँखे खुल रहेंगी पिछले दस वर्सों में मैंने कम से कम डेर्ड सो कापियां खरीद के विद्यार्थियों को दोस्तों के दिया उससे अच्छी किताब भारती परंपरा भारती इतियास को समझने के लिए कोई मुश्किल से मिलेगी मैंनी काई रहाँ कि नहीं है यह जानगूच के किया गया उसके पीछे एक कारण है किसी भी देश के उपर किसी भी समाज के उपर किसी भी संस्कृत के ऊपर, आप तब तक वर्चस नहीं कायम कर पाएंगे, जब तक आप उनके पर शाषन नहीं कर पाएंगे, जब तक कि आप शाबित न कर दें कि आप कुछ नहीं है, कुडा है सब, हम आपको देंगे. यह लड़का यह दिखाने कोशिश करता है कि मैं तुमसे जादा जानता हूँ मैं मानिटर बनने योगी हूँ तो मानिटर बनने वाली पता है अंग्रेजों ने उसी परंपरा को आगे बढ़ाया यह बताने के लिए कि आपका रिगवेद गड़रियों का इतिहास है उसमें कोई नालेज नहीं है आपका वेदों में कुछ नहीं है मेकाले ने लिख दिया कि इंटाइर इंडियन सिस्टम नालेज वो यूरप के किसी एक आलमारी से भी नहीं कम है तो ये चीजें जानबूच के की जाती हैं जिस इतिहास कर देखिए आप आपको रिप्रेजेंट करने का समय आ गया है आपके माध्यम से में देश के 26 क्रोड बाकि युफायों को भी बताना चाहता हूं जो स्कूल और कॉलिज सिस्टम में अलग अलग हैं आप इंडस वेली स्विलाइजेशन का जब इतिहास बढ़ते हैं तो आपको मेसोपर्टाइम या रोमन इनका इस्टेक सब कुछ धान में रखना है और आप दुनिया को ये बताने के लिए अब तयार हैं विज साइंटिफिक एविडेंस की हडपा जो सभ्था थी साथ सो सालों तक अपने चरम पे रही है जबकि दुनिया की जितनी भी सभ्था है रही हैं आप उनका इतियास उठा लें वो पचास से डेड़ सो साल अपने चरम पे रही हैं दूसरी बात जब भी आप बताते हैं य लाइंड हिस्ट्री यूरोपियन हिस्ट्री मांती है भारती इतियास ऐसा कभी नि antibon si colista, Şimdi वैंस के बारे हैं तो आपके पास नालंदा और तक्सिला करे चाहिए मतलब अपनेपने आपको अंदर अपने उसे feel proud to be Indian and to be a part of such a rich and cultural heritage जिसने पूरे South Asia में आप Japan का इतिहास पढ़ लें, चाइना का इतिहास पढ़ लें, Laos, Cambodia, Vietnam का पढ़ लें, आप Angkor Wat का Temple जैसे मंदर के बारे में और फिर उसका परचार और परसार करें, जी जी कुछ और सवाल, हमें बताया जाता है कि Newton ने gravity की discovery की, हमें हमारी science, physics, chemistry, सबके books में बताया जाता है कि Einstein, Galileo, Archimedes यह सब महान थे, अगर यह इतने ही महान थे, इन्होंने जो gravity की खोज की, वो six, seventh century में की, हमारे जो विमान शास्त्रे लिखा गया, वो बहुत पहले लिखा गया था, जब किसी को gravity की knowledge ही नहीं थी तो फिर विमान शास्त्रे जैसी महान किताब, जिसमें एक एक part, एक aeroplane का practical, theoretical, सारे parts को बता दिया गया तो फिर हमारे education system में वो आज क्यो included नहीं है, बहुत बढ़ी बात ये, कि अगर यहाँ पर हम गुरुत्वा करशन के बार में जानते ही नहीं थे, वो हमें बात में बताये गया, तो हमारे वेदों, पुराणों, हमारे धार में, ग्रंतों में, बार-बार, कई बार, ये शब कि हम digital library for vernacular sources on Indian history and culture बना रहे हैं, अब ये हम क्यों बना रहे हैं, कि जैसे sir ने कहा, प्रोफेसर माकंडाल जी ने और sir ने कहा, कि हमारी जो archives है और libraries है, these are a colonial construct, इन्होंने सोचा कि ये इस किताब को यहाँ रखना है और इसको नहीं रखना है, तो उसको आप बार-बार देख भारतिय भाषाएं जो है, प्राचीन भाषाएं, मद्यविगीन भाषाएं, इसमें जो इथियास दर्शन हो रहा है, वो कहा है, इसलिए ICHR ने 150 से भी जादा private institutions identify किये हैं, और हम उनके साथ MOU साइन करके, वो सारी पांडूली प्यां डिजिटाइज करके, ICHR के पोलटर किये डाग रहे हैं, इसका पहला MOU 2 तारी को साहिन हो रहा है, शिवाजी उनिवर्सिटी के साथ मराटा हिस्ट्री पे सारे के सारे माडी डॉक्यूमेंट्स आ रही है, उसके बाद आसम के सारे बुरंजी डॉक्यूमेंट्स आ जाएँगे, कश्मीर के सारे प्रोजेक्ट है उसका पहला जिस्ट वॉल्यूम 22 मार्च गुड़ी पाडवा के दिन आ रहा है जिसके यह बताने की कोशिश आइसी एचार करेगा कि वाट है वी लॉस्ट इन हिस्ट्री और पूरा देश जानना चाहता था और आप ने इस हमच से इस कारिक्म के माध्यम से बड़े खोल करें इन विशें को बता दिया आप तीसरा बहुत-बड़ा प्रोजेक्ट हमारा जो चल रहा है और उसमें 50% साइंटिस्ट जुडेंगे 50% सोशल साइंटिस्ट जुडेंगे और हम यह जो कताएं हैं जो हमें कहते हैं कि हमारे रिषी с नहीं थे वो सिर्फ रिषी थे और उनका काम सिर्फ धर्म का काम करना था इसको हम पीछे करके हम बताएंगे जग को कि सिर्फ जिरो नहीं दिया है पाई की वैल्यू भी दिये हमने आपको एस्ट्रोफीजिक्स भी सिखाया है हम हमने आपको astronomy सिखाया है हमने astrology को कैसे scientifically सिखना है वो भी हमने ही बताया है लेट इस थर्ड प्रोजेक्ट चावता प्रोजेक्ट जो हमारा चल रहा है वो राइटिंग ऑफ एकोनोमिक हिस्ट्री आप इंडिया वह भी कि अंचर इसे सफ्ड्रिम नॉर्सेन को बर बाद किया और किया अगर्य में हमीर की पंड रहा हूं मैं जाके यूरोप की उनियुर्पोश्तिते में पढ़ रहा हूं जबकि प्राचिनकाल में और काल में पूरे जग के विध्यारती भारत के विध्यापिटों में आके अपनी पढ़ाही कूरी कर रहे थे आज हमें विश्व गुरु बनना है आज हमारे पंत प्रदान जी ने हमें नव उर्जा दिये है नव चेतना दिये है हमें आगे जाके भारत को विश्व गुरु बना भारत की विद्यापिटों को हमें शक्षम बनाना है अजेंडा यहां से ठोगा और फॉलो पूरा जग गरेगा इतना कुछ बताने के बाद बहुत कुछ बचता नहीं है इस विशेश कारिकम में बहुत कम समय में प्रॉफेसर उमेश अंशुक आपने बहुत सारे बिंदू पर प्रकाश डाला प्रोफिसर मगनलाल आपने जो है बहुत ज्यादा ग्यान वर्धन किया और दलाल साहब आपने जो है इतिहाज की परतों को उकेरने में हम लोगों की मदद की आप तिनों का बहुत बहुत धन्यवाद ठांक्यू वेरी मच्च और धन्यवाद जनता जनार दनका आवाज देशकी में आज के लिए इतना ही आवाज देशकी में आपसे फिर भेट होगी एक नवी शेय के साथ फिलाल मुझे आग्या दीजिए लेकिन देख तेरी संसर टीवी नमस्कार कर दो